दोस्तों, आप लोगों ने ये न्यूज तो देख ही लिया होगा। आज श्री narendra modi जी के द्वारा swaminarayan मंदिर जो कि अबू धाबी में स्थित है उसका इनॉग्रेशन हुआ है। और ये swaminarayan मंदिर अगर आप देखें तो अपने आप में बेहद ही अद्भुत है। इसके बारे में बहुत सारी बातें हैं जो मैं यहाँ पे ऐड कर दे रहा हूं, जो कि आप ये लोग देख सकते हैं कि इसमें 7 शिखर हैं। इसके सिवा आप देखें तो 410 स्तंभ हैं। अगर आप देखें तो ये वेस्ट एशिया का सबसे बड़ा मंदिर है। तो ये सारी बातें तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, देख भी सकते हैं। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से जो मैं आप लोगों के साथ बात करने आया हूं वो ये बताने आया हूं कि आखिरकार ये मंदिर के मायने क्या हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो एक बात बड़ी क्लियर समझ आ रही है कि ये जो नया bharat है, अब इसके लिए हिंदू या फिर सनातन एक कस वर्ड नहीं है। अब तक क्या हुआ था दोस्तों कि अगर हम देखें तो बड़ा डर लगता था अपने आप को हिंदू कहने में। एटलीस्ट ग्लोबल प्रेजेंस में bharat के जितने भी नेता होते थे, मंत्री होते थे, वो ये सारी चीजें अवॉइड करते थे, क्योंकि वो कहते थे कि इससे हमारे सेक्युलर क्रेडेंशियल्स का क्या होगा। दोस्तों यहां पे अगर आप देखें तो वो सारे डर को हटा दिया गया है। गर्व से अब bharat temple diplomacy कर रहा है। क्या मैं कह रहा हूं temple diplomacy से, उस पर भी चर्चा करेंगे। दोस्तों यूएई में जो मंदिर है उससे bharat दुनिया को मैसेज दे रहा है, आप bharat से सनातन को अलग नहीं कर सकते। जो भारतीय संस्कृति है उसमें सनातन नींव है, उसकी उसकी बात हो रही है। दोस्तों यहां पे हम चर्चा करेंगे एक civilizational state. Bharat एक civilizational state बनना जा रहा है या फिर क्लेम कर रहा है कि हम ऑलरेडी एक civilizational state हैं। आप अपने आप को जो nation state कहते हो वो सब आउटडेटेड कंसेप्ट है। हम एक civilizational state हैं। तो क्या होता है civilizational state वो भी जानेंगे। साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि जो आने वाले दिनों में जो समस्या है, जो दुनिया भर की समस्या होने वाली है, wokeism, जिसमें अगर आप देखें तो फैमिली वैल्यूज को खत्म किया जा रहा है, जिसमें अगर आप देखें तो जो किसी भी इलाके का जो अपना खुद का कल्चर है, वैल्यू सिस्टम है, वो सब खत्म हो रहा है। एक universalism हमको देखने मिल रहा है। दुनिया पूरी की पूरी एक कल्चर में, एक रंग में रम रही है। उसमें अगर आप देखें तो उसमें कहीं ना कहीं फैमिली सिस्टम खत्म हो जा रहा है। एलजीबीटीक्यू जो इस प्रकार से अगर आप देखें तो एक एलजीबीटीक्यू मूवमेंट आया है। अब देखिए उस पर भी चर्चा करेंगे, उससे क्या-क्या चैलेंजेस हैं वो भी जानेंगे, और साथ-साथ civilizational state कैसे उन सब का जवाब है। यहां पे हो सकता है आप में से कई लोग कहेंगे अरे आप तो सेक्शन 377 और ये सबके खिलाफ हैं क्या? नहीं नहीं नहीं, मैं उसकी बात नहीं कर रहा। मैं कह रहा हूं जब आप LGBTQ as a movement promote करने लगे, bharat में अगर आप देखें तो जो ट्रांसजेंडर्स थी उनके बहुत लिए बहुत बड़ी जगह थी, जो किन्नर हैं उनके लिए हमेशा से जगह रहा है, तो उनकी बात नहीं हो रही है। यहां पे जो एक तरीके से फैमिली को खत्म किया जा रहा है, जो नॉर्मल फैमिली होती है जिसमें एक पुरुष होता है एक महिला होती है, वो सिस्टम खत्म किया जा रहा है। और पश्चिमी सभ्यता से अगर आप देखें तो उनके लिए भी कंसेप्ट एलियन है। एक अलग प्रकार से फैमिली को खत्म किया जा रहा है, कम्युनिटी को खत्म किया जा रहा है। उन सब के खिलाफ bharat ने एक तरीका ढूंढा है जिसको आज दुनिया को bharat बता रहा है। किसकी बात हो रही है, आइए आज वीडियो में देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे temple diplomacy की बात कर लेते हैं। अब bharat प्राउडली अपने आप को किसी और के लेंस से नहीं देख रहा कि तुम क्या सोचोगे, तुमको कैसा लगेगा, वो सब अब bharat नहीं सोच रहा कि भाई तुमको कैसा लगता है अगर मैं अपने आप को हिंदू बोल दूं तो। नहीं, bharat अब कह रहा है कि भाई india की फॉरेन पॉलिसी में मंदिर का बड़ा रोल होने वाला है, india के सॉफ्ट पावर का ये एक प्रतीक है जो दुनिया भर में फैलेगा। अगर आप फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर जी की बात करें, उन्होंने किताब लिखी है वाई bharat मैटर्स, उसमें वो बार-बार कह रहे हैं कि india अपने आप को एज अ सिविलाइजेशन अब देखना शुरू कर रहा है और इस वजह से उसका में एक कॉन्फिडेंस है और वही कॉन्फिडेंस उसकी फॉरेन पॉलिसी में दिख रहा है। और इसलिए मंदिर जो कि एक कल्चरल सिंबल है, वो अगर आप देखें तो india का प्रतीक बन गया है। अब दोस्तों bharat दुनिया भर में एक temple diplomacy कर रहा है। साउथ ईस्ट एशिया में, म्यांमार में, कंबोडिया में, वियतनाम में, लाओस में, जगह जगह पे जो मंदिर हैं उनको रिस्टोर कर रहा है और कहीं कहीं पर नई मंदिर बन रही है। सबसे बड़ा एग्जाम्पल है ये अंकोर वाट। अंकोर वाट का मंदिर देख रहे हैं, bharat इसको रिस्टोर करके वापस जागृत कर रहा है क्योंकि ये bharat का प्रतीक है। सनातन अब bharat से अलग नहीं है। अब तक क्या था, अपने आप को bharat कहने में शर्माता था कि दुनिया क्या कहेगी, सेक्युलरिज्म खतरे में है, वो डर खत्म हुआ है। क्यों हुआ है, आइए देखते हैं। इससे पहले आगे बढ़ूं दोस्तों, आप लोगों से निवेदन है कि वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और bharat samvad को सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें। तो दोस्तों अगर आप देखें तो bharat अब civilizational state की ओर आगे बढ़ रहा है। क्या कहना चाह रहा हूं मैं, देखिए दोस्तों, अगर आप 1800s की बात करें, 19वीं सदी की बात करें, तो उसमें एक कंसेप्ट उभर के आया nation state. यूरोप में जो सल्तनत थे, जो किंगडम्स थे, वो धीरे-धीरे टूट के नया-नया देश बनना शुरू हुआ। जर्मनी बना, अलग-अलग दोस्तों हजारों वहां पे अगर आप देखें सौ सैकड़ों किंगडम्स हुआ करते थे, प्रूसिया से लेके अलग-अलग अगर आप देखें तो वहां पे हुआ करते थे, लेकिन वो सब अपने आप को बांध के एक जर्मनी नाम का देश बनाए। इस प्रकार से अलग-अलग देश वहां पर बने और इस प्रकार से कंसेप्ट बना nation state का। लेकिन कहा जा रहा है ये कंसेप्ट आउटडेटेड है। 21वीं सदी में अगर कोई सरवाइव करेगा तो वो होगा civilizational state. दोस्तों अगर आप देखें, जब आप बात करते हैं civilizational state की, तो यहां पे बात केवल किसी लैंग्वेज की, किसी एथनिक ग्रुप की नहीं है, बल्कि एक डिस्टिंक्ट सिविलाइजेशन की होती है।
क्या कहना चाह रहा हूं अभी समझाऊंगा दोस्तों। आज के वक्त में चाइना, इंडिया, रशिया, तुर्की, यहां तक कि यूएस भी अपने आप को civilizational state की तरह अब दुनिया के सामने प्रोजेक्ट करना शुरू कर रहा है। क्या कह रहा हूं, आइए आपको सिंप्लीफाई करके समझाता हूं इजराइल के एग्जाम्पल से। देखिए दोस्तों, स्टेट क्या होता है सबसे पहले समझिए। स्टेट बड़ा सिंपल कंसेप्ट है। कोई भी एक इलाका जिसके पास अपना नेशनल फ्लैग हो, अपनी आर्मी हो, अपना लॉ हो, वो एक स्टेट होता है, है ना। जैसे कि कई बार क्या हो जाता है, अगर आप देखें तो कोई इलाका है म्यांमार में, अभी रिसेंटली उसको म्यांमार नेशनल आर्मी के कंट्रोल से निकलवा के कुछ लोग आके अपना टेरिटरी ऑक्यूपाई करके रख लिए, अपना फ्लैग बना लिए, अपनी आर्मी वहां से उसे प्रोटेक्ट करके रखे हैं। वो कहते हैं ये मेरा अपना स्टेट है। दोस्तों, राज्य वाले स्टेट से कंफ्यूज मत होइएगा, है ना। जो अलग-अलग प्रदेश हैं, राज्य हैं, वो स्टेट नहीं। यहां पे स्टेट का मतलब इस प्रकार का कोई भी एंटिटी जिसकी टेरिटरी हो, फ्लैग हो, आर्मी हो। नेशन दोस्तों अगर आप देखें तो ये फिजिकल नहीं है, टेरिटरी वाली बात नहीं है, ये इंसान वाली बात है। इंसान नेशन बनाता है। नेशन का मतलब वो लोग जिनमें भाईचारा हो, जो कि अपने इतिहास में देख के प्राइड लेते हो और फ्यूचर को देख के एक साथ अपना फ्यूचर उसका सपना देखा करते हो, वो होता है नेशन। तो 1800s में कंसेप्ट बना nation state, यानी ऐसा स्टेट हो, यानी वो टेरिटरी हो, वो फ्लैग हो, वो आर्मी हो, जिसमें ऐसे लोग रहते हो जिनमें भाईचारा हो, वो हो गया nation state. अब दोस्तों यहां पे अगर आप देखें तो bharat के बारे में इस प्रकार से बातें इन लेफ्टिस्ट विचारधाराओं वालों की हुआ करती थी, जिसमें वो कहते थे कि भाई देखो bharat तो एक स्टेट है पर but a nation in making है, जिसका मतलब होता था कि bharat में हाँ अपना फ्लैग, आर्मी, टेरिटरी वगैरह तो है, लॉ सिस्टम है, लेकिन भाईचारा नहीं है। वो भूल जाते हैं bharat में जो कंसेप्ट है वो और पुराना है और गहरा है, civilizational state है। क्या हुआ, आइए आपको इजराइल के एग्जाम्पल से बेहतर समझाऊंगा। 1947 के पहले इजराइल नाम का कोई देश नहीं हुआ करता था, ज्यूज के पास कोई स्टेट नहीं था। लेकिन अगर आप वहां के लोगों से पूछें तो उन सब की बात करें तो वो सब के सब अपनी एक यूनिक आइडेंटिटी रखते थे। फिर वो ज्यू कोचिन में रहे या फिर वो ज्यू पोलैंड में रहे, वो सभी के सभी अपना एक देश का सपना देखा करते थे। वो देश का जो भले कोई यूरोप में रह रहा है, कोई इंडिया में रह रहा है, कोई वेस्ट एशिया में रह रहा है, तो कुछ यूएस जा चुके हैं। दोस्तों दुनिया भर में बिखरे हुए हैं, लेकिन ये सब के सब अपने आप को एज अ नेशन देख रहे हैं। वो नेशन का वैल्यू आज से 2000 साल पुराना है।
जब उनके रिलीजियस वर्स से वो निकल रहा है तो ज्यूज अगर आप देखें तो वो अपनी जो पुरानी सभ्यता है, जो पुरानी सिविलाइजेशन 2000 साल पुरानी है, जिसमें उनका जो वे ऑफ लाइफ है, उनका खान पान, उनका रहन सहन, उसके आधार पे वो एक दूसरे से रिलेट करते हैं, एक दूसरे के साथ भाईचारा रखते हैं और एक दूसरे के अपने इस पुराने इतिहास में आज जी रहे हैं। भले 2000 साल में वो कोई यूरोप चला गया, कोई india चला गया, उनके साथ अलग अलग चीजें हुई हैं इस बीच में, वो सब नहीं है उनके कलेक्टिव मेमोरी में। उनके कलेक्टिव मेमोरी में आज भी 2000 साल पुरानी चीज है और उसी के आधार पे वो अपना फ्यूचर भी देख रहे हैं और इसी वजह से वो इजराइल नाम का देश भी बनाए और वो जो nation state बना वो एक civilizational state था। क्या bharat भी कुछ ऐसा ही है? आज भी अगर आप दक्षिण में किसी व्यक्ति से पूछे, उत्तर में किसी व्यक्ति से पूछे, पूरब में किसी व्यक्ति से पूछे, तो वो सबको जो विचारधारा बांधती है वो वही ढाई हजार वर्ष पूर्व जो जम्बू द्वीप है वो बांधती है, आर्यव्रत वो बांधती है। भले अलग अलग इलाके में रहते हो, लेकिन सभी के लिए हिमालय से लेके समुद्र तक जो लैंड मास है वो जम्बू द्वीप है और वो सब हमारे लोग हैं। ये है civilizational state. तो दोस्तों अगर हम bharat की बात करें तो bharat इसी civilizational state को अब इंफेसाइज कर रहा है और अगर हम ये civilizational state इंफेसाइज करेंगे तो उसके लिए हमको क्या चाहिए? civilizational state का जो प्रतीक है वो क्या हो सकता है? अगर आप देखें तो यूएई का ये मंदिर है। आज bharat के प्रधानमंत्री sanatan dharma का ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। पहले ऐसा नहीं होता था, बड़ी शर्म आती थी, हिंदू नहीं बोल सकते थे अपने आप को, लगता था कि दुनिया क्या कहेगी। आज भी अगर आप देखें तो लोग यही कह रहे हैं कि ये सेक्युलरिज्म के खिलाफ है, कैसे bharat के प्रधानमंत्री चले गए वहां। लेकिन वो ये नहीं समझ रहे कि दुनिया एक पैराडाइम चेंज से गुजर रही है। आप nation state से civilizational state की ओर जा रहे हैं और अगर आप civilizational state नहीं बनेंगे तो आपका सर्वाइवल एट रिस्क है। क्यों, अभी समझाऊंगा। तो यहां पे एक पैराडाइम चेंज हो रहा है, आप nation state से civilizational state बन रहे हैं। और सबसे अच्छी बात क्या है, अनलाइक चाइनीज सिविलाइजेशन और अदर सिविलाइजेशंस, indian civilization में जो सेक्युलर वैल्यूज हैं वो उसका बेडरॉक है, वो उसकी नींव है। पूरा indian civilization इंक्लूसिविटी पर है। हमारा सिविलाइजेशन किसी रंग के आधार पे नहीं है, हमारा सिविलाइजेशन किसी पर्टिकुलर विचारधारा के भी अनुसार नहीं है। वो अगर आप देखें तो सेक्युलरिज्म जो वैल्यूज हैं, जो वेस्ट अपने आप को कहता है हमने सिखाया, वैसा कुछ नहीं है, bharat में हमेशा से रहा है। आप इंडियन स्कूल ऑफ फिलोसफीज देख लीजिए, Bharat में आप वेद यकीन करें तो आप आस्तिक, ना यकीन करें तो नास्तिक। आस्तिक में भी अगर एग्जैक्टली वेद में है तो मीमांसा वेदांता। अगर आप इंडिपेंडेंट ग्राउंड में है लेकिन हाँ वेद की सुप्रीमेसी मानते हैं तो अलग अलग स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, सांख्य है, योग है, न्याय है, वैशेषिका है। अगर आप वेद में नहीं मानते हैं तो आप बुद्ध हो सकते हैं, जैन हो सकते हैं, चारवाक हो सकते हैं, जिसमें आपको जीवन में एक ही उद्देश्य है कि आप जाइए, एंजॉय कीजिए, कोई टेंशन नहीं लेना है, उधार लीजिए लेकिन घी पीजिए, वैसे ही आजीविका है। तो ये सब जो है भगवान करता है, मतलब आजीविका की फिलॉसफी अलग है कि सब कुछ भाग्य में लिखा हुआ है, तो इस प्रकार का है। तो bharat में इतनी सारी फिलॉसफी को एग्जिस्ट की है, ये तभी हो पाएगा जब वो समाज में टॉलरेंस है। आप मौर्य एम्पायर को देख लीजिए, चंद्रगुप्त मौर्य, वो अगर आप देखें तो एक जैन बन गए, उनका बेटा आजीविका बन गया, और उसके बाद अशोक आया तो वो बुद्ध बन गया। तो इस प्रकार से आप देखें तो बहुत ही ज्यादा इंडियन स्कूल ऑफ फिलोसफी में आप अगर देखें तो अपने आप में डिफरेंट ओपिनियन उसके लिए जगह है। Bharat आज सेक्युलर क्यों है? क्योंकि Bharat में जो जनमानस है वो indian civilization के जो वैल्यूज हैं उससे इंस्पायर्ड हैं, जिसमें आप कोई भी विशेष धर्म के हों, विशेष मजहब के हों, जो भी आपका वे ऑफ लाइफ हो, आपके लिए Bharat में जगह है, हमको कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों मैं क्यों कह रहा हूं कि ये टेंपल अगर आप देखें तो दुनिया को बता रहा है Bharat कि अब Bharat सनातन के लिए खड़ा है, अब Bharat सनातन वैल्यू सिस्टम को और आगे लेके जाने वाला है। दोस्तों ये बात तो अगर आप देखें तो अब दुनिया को Bharat बता रहा है, लेकिन ये नीड ऑफ the our भी है। आज के वक्त में दुनिया को सबसे बड़ा चैलेंज क्या है? कई लोग कहते हैं दोस्तों ये जो woke वैल्यू सिस्टम बना है, जिसमें अगर आप देखें तो यूनिवर्सल वैल्यूज आ रही हैं। आप यूएस में रहें, आप फ्रांस में रहें, आप Bharat में रहें, आप अगर कहीं भी रहें तो आप देखें तो एक यूनिवर्सलाइजेशन है थॉट प्रोसेस का, एक समान चीजें हैं वही सब पे थोपी जा रही हैं। जैसे एलजीबीटीक्यू प्रोपेगेंडा चल रहा है, है ना, कि बच्चों में, छोटे-छोटे बच्चों में पूछा जा रहा है कि तुम लड़के हो लड़की हो बताओ, जो भी तुमको लगता है तुम बताओ, 10 साल का बच्चा बताएगा और उसके अनुसार उसका जेंडर थेरेपी और जेंडर चेंज शुरू हो जाता है। क्या ये सही है? इस प्रकार की वैल्यू सिस्टम जब आप ला रहे हो जिसमें कहते हो कि नहीं फैमिली के लिए दो पुरुष भी चाहे तो फैमिली बना सकते हैं, दो महिलाएं भी चाहे तो फैमिली बना सकते हैं, तो क्या आप फैमिली सिस्टम जो आज तक चलता आया है वो बदलना चाह रहे हैं? वैसे ही आप आइडियोलॉजी देखिए, universalism में एक इंडिविजुअलिज्म को प्रमोट किया जा रहा है, जो फैमिली वैल्यूज हैं वो खत्म हो रही हैं, जो कम्युनिटी का इंपॉर्टेंस होता है जो भारतीय समाज में है वो खत्म किया जा रहा है। और ये यूएस में भी हो रहा है, फ्रांस में भी हो रहा है, india में भी हो रहा है। वैसे ही आप देखें तो एथिज्म जैसा थॉट सामने आता जा रहा है। अब एथिज्म होने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन यूनिवर्सली आप इसी तरीके से एक रंग में रंगते जा रहे हैं। एंडलेस कंज्यूमरिज्म है, कंज्यूम करते जाओ विदाउट गिविंग सेकंड थॉट। हल्का सा फट गया, नया ले लो। वैसे ही ग्लोरिफिकेशन हो रहा है, ड्रग्स लेता है तो बड़ा नाम कमाता है वो व्यक्ति। इस प्रकार का आप देखिए पिक्चर में देखिए, मूवीज में, सीरीज में, आपको आज आप नेटफ्लिक्स खोलिए, अब तो उसमें अलेक्जेंडर को भी, अलेक्जेंडर की एक सीरीज आई है, उसको भी गे बना दिया है। इतना ही नहीं, आप अगर देखें तो ड्रग्स कंजम्पशन ग्लोरीफाई किया जाता है, कूल बनने के लिए ड्रग्स लेना पड़ता है। क्या होता है उसके इंडिविजुअल का, उस पे आउटकम वो नहीं बताया जाता। आपको कूल बनना है तो ड्रग्स कंजम्पशन करना है, आपको एलजीबीटीक्यू बनना है। तो ये सारी चीजें जो आ रही है दोस्तों, ये बिगेस्ट चैलेंज है 21वीं सदी की, और उससे आप तब तक नहीं निबट पाएंगे जब तक आपके पास खुद की जो आइडियोलॉजी हो वो मजबूत ना हो। जिसमें आप अगर देखें तो ये जो इंडियन स्कूल ऑफ फिलॉसफी है ये bharat के साथ खड़ा है, क्योंकि bharat एक civilizational state बनेगा जिसमें वो सिविलाइजेशन की जो वैल्यूज हैं वो bharat को मजबूत करनी होंगी, तभी बाहर से आई हुई ये जो एक्सटीरियर ऑप्शन, जो ये जो एक्सटीरियर वैल्यूज हैं उनको हम मजबूत नहीं होने देंगे। वरना हमारे यहां भी यही होगा, जो आप 25 साल बाद यूएस में देखेंगे, यूरोप में देखेंगे कि आधे लोग वो खो चुके हैं, बच्चों से पूछा जा रहा है, और वो समाज खत्म हो गया तो देश खत्म हो गया। लेकिन अगर bharat को बचाना है तो आपको सिविलाइजेशनल वैल्यूज को क्लेम करना होगा, जिसमें ये बाहर से आए हुए वैल्यूज को बताना होगा कि भाई ये गलत है, ड्रग्स लोगे तो ऐसा होगा, ये एलजीबीटीक्यू सिस्टम कोई नेचुरली है तो ठीक है भाई तुम्हारी मर्जी है, लेकिन बच्चों को तो स्कूल में इंपोज मत कराओ, तो वो बताना होगा। उसके लिए अगर आप देखें तो this is the biggest step. क्या है कि bharat civilizational state की ओर अग्रसर हो। bharat अपने आप को जब फैमिली की बात करे तो उसमें वो bharat अपने इतिहास से ढूंढे क्या उसके रोल मॉडल होने चाहिए। वैसे ही एक पुरुष को क्या करना चाहिए जीवन में, तो भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम उनके लिए रोल मॉडल हो। महिला को कैसा होना चाहिए तो मां सीता हो। परिवार कैसा हो तो भरत कैसे हैं, कैसे ही अगर आप देखें शत्रुघ्न कैसे हैं, लक्ष्मण कैसे हैं, ये है bharat के लिए अगर आप देखें तो फ्यूचर में जो woke वाली बीमारी से bharat को बचाएगा। इसीलिए ये मंदिर इसी का प्रतीक है। राम मंदिर भी उसी सिलसिले में था और वैसे ही अब ग्लोबल प्रेजेंस हो रहा है। जहां जहां पे ये woke अटैक होने वाला है वहां वहां पे ये सभी मंदिर उसी के टॉर्च बियरर्स होने वाले हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी, लाइक जरूर कीजिएगा। इसके सिवा आप चाहें तो हमें आर्थिक रूप से सहायता कर सकते हैं। ये हमारा क्यूआर कोड है जिसको आप जीपे फोन पे के माध्यम से स्कैन करके सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आप विदेश में हैं तो आप bharat samvad को पेपैल के माध्यम से भी सपोर्ट कर सकते हैं। और इतना ही नहीं दोस्तों, लेकिन आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन हमारे लिए इस वक्त सबसे बड़ा सपोर्ट है आपका है सब्सक्राइब बटन को दबाना। तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब कर रहे हैं चैनल को और बेल आइकन दबा रहे हैं ताकि हम तेजी से 10,000 की ओर अब अग्रसर हो सकें।